सिमरिया के पूर्विधायक के वेर हाउस में 30 साल की युवक की लाश मिली इलाके में संसनी फैली मृतक युवक के परिजनों ने हत्या की उचित इस्तरीय जाच की माम की चो रटा थाना छेत का है मामला सिमरिया के पूर्विधायक के वेर हाउस में 30 साल के युवक की लाश मिली इलाके में संसनी पहली मृतक युवक के परिजनों ने हत्या के उचित इस्तरीय जाच की माम की चो रटा थाना अंतरगत है पूर्विधायक का वेर हाउस चुराटा थाना अंतरगत उधित इन्फरा वेयर हाउस में ड्यूटी के दोरान 30 साल के अंकित की हुई मौत परिजनों ने उच्छिस तरी जाच की मांग की है नई गड़ी थाना अंतरगत रहने वाले युवक अंकित की मौत चुराटा के उधित इन्फरा वेयर हाउस में बीती साम हो गई युवक के परजनों ने युवक के मौत की उच्छिस तरी जाच की मांग की है रीवा के चुराटा थाना अंतरगत उधित इन्फरा वेयर हाउस में यूवक की कल साम ड्यूटी के दौरान मौत हो गई परिजनों ने घटना की उच्छिस्तरी जाच की मांग की है परिजनों का साब तोर से कहना अंकित मिस्रा पिता दयानन मिस्रा जिनकी उम्र तीस साल थाना नई गड़ी के रहने वाले थे बीती शाम रोज की तरह रीवा के चुराटा के पास बेयर हाउस में ड्यूटी करने गए थे उसी दोरान उनकी मौत हो गई परिजनों का साब तोर से कहना बेयर हाउस में जब उनकी तबियत बिगड़ी तब उनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था ड्यूटी कर रहे आने लोगों ने भी अंकित की तरफ ध्यान नहीं दिया जिससे हमको शक है कुछ गरवड हुई है पुलिस को जाच करनी चाहिए जाच में अगर कुछ गरवड़ी आती है तो दोश्यों के खिलाब करवाई होनी चाहिए और यह बजा से तो हमको में भॉपाल वित्हां को ख़बर गई कि मुलिक की हो गई है तो नहीं आया अगर कुछ होता है तो थाने में आई आज होती है सुचना दी जाती है और स्टाप आता जी उहां करना चाहिए उस साथ में रहते हैं तो कोई कुछ नहीं हुआ है अब आप क्या चाहते है मैं चाहता है कूछित कारवाही की जाए चुरटा थाना चित्र की घटना है नुबस्ता चोकी की अभी इसमें डॉक्टरों की टीम से पीम कराने का बताया गया है और पीम के पश्चात परजन जो आए थे उनको बताया गया है कल वो आएगे खाने और बैटके अपना विस्तरत स्टिप्मेंट देंगे उसकी पश्चात उसमें आगे मर्ग जाच के जोड़ान जो भी आएगा उसके इंसा लिग एलेक्शन लिए जाएगा